हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको होटल और रेस्टोरेंट में बनने वाले दो तरह के chicken sandwich बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप इस sandwich बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। एक मैं आपको बताऊंगा चिकन चीज़ ग्रिल sandwich कैसे बनाया जाता है और दूसरा हम चिकन प्लेन sandwich बनाएंगे। तो आप इन दोनों रेसिपीज़ को सीखना चाहते हैं, वीडियो को आपने एंड तक जरूर देखना है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने 150 ग्राम चिकन लिया है, boneless chicken का मैं यूज़ कर रहा हूँ। और चिकन को आपने अच्छी तरह से धो लेना है। धोने के बाद आपने इसकी ना कटिंग करनी है। तो जब आप चिकन की कटिंग करें, छोटे छोटे क्यूब्स काटने हैं। आपने जितना बारीक काट सकते हैं ना उतना बारीक आप इसको काट लीजिए। और एक बात, यहाँ पे मैंने चिकन थाई बोनलेस यूज़ की है, आप चिकन ब्रेस्ट का यूज़ करना चाहें वो भी कर सकते हैं। ये देखिए कटिंग कर ली है। इसके साथ में थोड़ी सब्जियां चाहिए होंगी, प्याज और तीनों प्रकार की शिमला मिर्च का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। अगर आपके पास रेड येलो शिमला मिर्च ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। सबसे पहले अपने सब्जियों की कटिंग करनी है। तो ये देखिए प्याज को आप थोड़ा सा मोटा मोटा चॉप कर लीजिए, ज़्यादा फाइन चॉप करने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। और जो तीनों प्रकार की शिमला मिर्ची है इनके आपने बीज निकाल देने हैं। बीज निकालने के बाद आपने इनको देखिए इस तरह से कट लगाने हैं और कट लगा के इनको भी आप एक बराबर कटिंग में कर सकते हैं। तो ज़्यादा फाइन चॉप हम तो नहीं करते हैं ताकि सब्जियां जब sandwich में खाएंगे ना अच्छा इनका क्रंच आए और अच्छा उसमें टेस्ट भी आए। तो देखिए सब्जियों की कटिंग भी यहाँ पे मैंने कर ली है। अब इसके बाद क्या करना है, आपने एक नॉन स्टिक पैन लेना है, उसमें आपने थोड़ा सा बटर ऐड करना है। बटर के साथ हम चिकन को पकाएंगे। आप चाहें चिकन को बॉयल भी कर सकते हैं, बट बटर के साथ टॉस करके आप sandwich बनाएंगे ना, टेस्ट देखिएगा क्या ज़बरदस्त टेस्ट आता है sandwich में। तो ये देखिए सारे का सारा चिकन यहाँ पे मैंने डाल दिया है। चिकन को अच्छी तरह से बटर के साथ मिक्स कर लेते हैं और इसके साथ में आपने थोड़ा सा नमक ऐड करना है ताकि sandwich खाने में फीका ना लगे। और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। तीन से चार मिनट तक आपने चिकन को हाई फ्लेम में पका लेना है। छोटे छोटे क्यूब्स काटे हैं, पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको। और थोड़ा सा आप इसमें क्रश की हुई काली मिर्च ऐड कर दीजिए या फिर वाइट पेपर पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। और एक बात, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप ना वाइट पेपर पाउडर और काली मिर्च को स्किप कर सकते हैं यहाँ पे। और ये देखिए हाई फ्लेम में यहाँ पे मैंने लगभग चार मिनट तक चिकन को अच्छी तरह से पका लिया है। और एक पीस मैंने चिकन का ना काट के देखा था, चिकन अंदर तक अच्छी तरह से यहाँ पे पक चुका है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, चिकन को ना पैन की एक साइड में कर देना है और पैन को हल्का सा आप टेढ़ा कर दीजिए। इससे क्या होगा, जो भी हमने बटर का यूज़ किया ना चिकन को पकाने के लिए, सारा अपने आप ही एक साइड में आ जाएगा। और इस बटर में जो सब्जी हमने रखी है ना उनको भी पका लेंगे। तो ये देखिए इसके बाद आपने चिकन को ना निकाल लेना है, एक बाउल में निकाल लीजिए और इसको आप थोड़ा सा ना ठंडा होने दीजिए। अभी देखिए जितना भी बटर का यूज़ किया था वो सारा बच चुका ना पैन में। अब इसी पैन में आपने जो सब्जियां रखी हो ना काट के, इन सब्जियों को भी एक से डेढ़ मिनट तक हाई फ्लेम में आपने पका लेना है। इससे क्या होगा, सब्जियों में जो कच्चा टेस्ट होता है ना वो खत्म हो जाता है और दूसरा सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएंगी। तो साथ में आप इसमें भी थोड़ा सा oregano ऐड कर दीजिए और थोड़े से chilli flakes ऐड कर रहा हूँ, इनसे टेस्ट बढ़ेगा sandwich का। तो थोड़े थोड़े आपने यहाँ पे oregano और chilli flakes ऐड करने हैं।
और ये देखिए, अब देख सकते हैं सब्जियां अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी हैं। नमक वगैरह आपने यूज़ नहीं करना है, नमक डाल देंगे सब्जियां पानी छोड़ना शुरू कर देती हैं। इनको भी ठंडा होने दीजिए। और यहाँ पे देख सकते हैं चिकन थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें mayonnaise ऐड करनी है। तो तीन चम्मच मैंने इसमें mayonnaise ऐड कर दी है। mayonnaise को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। बाकी आपने इसमें कुछ नहीं ऐड करना है क्योंकि नमक और ब्लैक पेपर हमने पहले ही डाल दिया था इसमें। तो इस सिंपल प्लेन sandwich का जो मिक्सचर है वो तैयार हो चुका है। साथ में थोड़ा सा आपको बटर चाहिए होगा और साथ में यहाँ पे मैं वाइट bread का यूज़ कर रहा हूँ। आप वाइट bread की जगह ब्राउन bread का यूज़ भी कर सकते हैं। bread के ऊपर आपने ना सबसे पहले थोड़ा थोड़ा बटर लगाना है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा बटर से sandwich में। और बटर को आपने थोड़ा सा ना मेल्ट भी कर लेना है ताकि bread के ऊपर अच्छी तरह से लग जाए। और बटर नाइफ का यूज़ कीजिए बटर लगाने के लिए। देखिए हल्का हल्का सा मैंने बटर लगा दिया bread के ऊपर। इसके बाद हम इसके ऊपर lettuce leaf रखेंगे। अगर आपके पास सैलेड पत्ता ना हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं यहाँ पे। और इसके बाद आपने bread के ऊपर जो चिकन का मिक्सचर बना के रखा होगा ना वो रख देना है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा आप इसको ना बिखेर दीजिए और जितनी स्टफिंग आप करना चाहते हैं चिकन की उतनी स्टफिंग sandwich के अंदर आप कर सकते हैं। तो ये देखिए चिकन को मैंने bread के ऊपर अच्छी तरह से बिखेर दिया है। इसके बाद आपने दूसरा bread ऊपर से रख देना है और bread की जो साइड है ना, sandwich की जो साइड है, उनको आप ना काटना चाहें तो काट सकते हैं और साइडें काटनी हो बिल्कुल थोड़ी थोड़ी आपने इसकी साइडें काट देनी है। तो ये देखिए Restaurant Style जो चिकन प्लेन sandwich है ना वो बन के तैयार हो चुका है। इस तरह से आप इसको बना के देखिए, बहुत ही बढ़िया इसमें टेस्ट आएगा। अब हम ग्रिल sandwich बनाएंगे, वो भी बिना ग्रिलर से। तो ये देखिए चिकन का जो मिक्सचर है थोड़ा सा बच गया था, इसी में आपने शिमला मिर्च और प्याज ऐड करने हैं। साथ में थोड़ी सी आप इसमें mayonnaise ऐड कर दीजिए। अच्छी तरह से सारे ingredients को आपने मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद आपने ना bread लेनी है, उसी तरह से bread के ऊपर आपने हल्का हल्का सा बटर लगाना है। बटर लगाने के लिए या तो आप बटर नाइफ़ का यूज़ कीजिए या फिर नाइफ़ से आप बटर लगा सकते हैं। इसके वैसे ही आपने इसके ऊपर ना lettuce leaf रखना है। ये देखिए डाइजेशन के लिए बहुत ही बेहतरीन होता है और काफ़ी हेल्दी भी होता है खाने में। और इसके बाद आपने इसके ऊपर चिकन का मिक्सचर रख देना है। तो चिकन की स्टफिंग देखिए ग्रिल sandwich में बहुत ही ज़्यादा कर रहा हूँ। अगर आप इसे कम करना चाहते हैं, ज़्यादा sandwich बना रहे हैं तो कम स्टफिंग भी आप इसमें कर सकते हैं। अच्छी तरह से चिकन का मिक्सचर मैंने देखिए बिखेर दिया है। इसके बाद हम इसके ऊपर चीज़ स्लाइस रखेंगे। तो इस तरह से एक चीज़ स्लाइस रख दीजिए। चीज़ स्लाइस नहीं है, मोज़रेला चीज़ का आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। दूसरा bread से उसको कवर कर दीजिए और इसके बाद आपने ना बाहर से भी हल्का हल्का सा बटर लगा लेना है। जब भी आप ग्रिल करते हैं sandwich को, बटर लगाएंगे ना बाहर से, बहुत ही बढ़िया कलर आता है sandwich में। और ये देखिए इस तरह से sandwich को उठाइए, जो बटर वाली साइड है उसको आपने ना नीचे वाली साइड को कर देना है इस तरह से। और पैन को हल्का सा आपने गर्म करना है। हल्का सा गर्म करने के बाद गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम टू लो रखनी है ताकि bread जो है आराम से पके, अच्छा क्रंच आए और अंदर जो हमने इसमें चीज़ ऐड की है वो भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। दूसरी bread के ऊपर भी हल्का हल्का सा बटर लगा दीजिए, ये देखिए इस तरह से। और डेढ़ से दो मिनट तक आपने bread को ना एक साइड से अच्छी तरह से गर्म होने देना है। फिर आप इस bread को ना पलटी कर दीजिए।
और उसी तरह से दूसरी साइड से भी आपने अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। तो ये हमारा ग्रिल sandwich बनके तैयार हो चुका है। इन दोनों sandwich को आप बहुत ही ईजिली बना सकते हैं, टेस्ट बहुत ही बेहतरीन होता है। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.